बिग्वास ओटीटी 3 हर गुजरते एपिसोड के साथ काफी दिल्चस्प बनता जा रहा है पहले अर्मान मलिक ने विशाल को थपड मारा था इसके बाद अधनान शेख और लवकेस कटारिया के भी जम कर जगडा हुआ वही अब शो में बतोर वाइल्ड कार्ड एंट्री लेने वाले सोसल मीडिया एंफ्लूएंसर अधनान सेख भी घर से महज 10 दिनों के भीतर ही बेघर हो गया है दरसल बिग बॉस ने घर के कुछ खास मेंबर्स को एक टास्क दिया था जिसे समय पर पूरा ना करने के वज़े से वे घर से इविक्ट हो गए वही उनके साथ साना सुल्तान का भी सफर इस सीजन में अब समाप्त हो गया है ऐसे में अब अदनान के शो से एलिमिनेट होने के बाद अब बिग बॉस 17 के विनर मुनवर फारुकी ने उनका मजाग बनाया है और सोसल मीडिया पर उनके गेम की जम कर आलोचना भी की है दरसल अदनान शेक को बिग बॉस OTT3 से एक विशेश टास के बाद घर से बाहर कर दिया गया उनके साथ सना सुल्तान भी घर से बेगर हो गई घर से बेगर होने के बाद भले ही अदनान ने अपने इंटर्व्यू में इसे अल्ला की मर्जी बताया लेकिन सोसल मीडिया पर उनके बिग बॉस के एक हफते के सफर का हर कोई मजाग बना रहा है वहीं उनकी आलोचना करने वालों की लिस्ट में एक नाम मुनवर फारुकी का भी है दरसल अदनान के बाहर होने के बाद बिग बॉस 17 के विजयता मुनवर फारुकी ने उनके एलिमिनेशन पर कटाक्च किया है अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर मुनवर फारुकी ने लिखा कि अदनान साथ दिन के लिए आया था उन्होंने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक वीडियो भी शेर किया और कहा दोस्तों बिग बॉस में मेरा दोस्त आया है प्लीज सपोर्ट करो हाला कि इस वीडियो में एक ट्विस्ट है दरसल इस वीडियो में पीछे से एक आवाज आती है कि अधनान को निकाल दिया बहर हो गया है वो मुनवर ने आश्चरी व्यक्त करते वे पुछा बहर हो गया और वीडियो खत्म हो जाता है मुनवर फारुकी ने लवकेश कटारिया का भी मजा कुड़ाया और कहा कटारिया सभी मेंसे मेरे पसंदीदा है खत्रों के खिलाडी के प्रतियोगी आपको अधनान को घर से केवल 10 दिन रहने के बाद ही घर से बाहर कर दिया गया है। अधना है झाल दिया है।